हिमाचल प्रदेश के उद्योग मंत्री बिक्रम ठाकुर ने कहा कि अवैध खनन पर अंकुश लगाने के लिए सरकार कड़े कदम उठा रही है। यही वजह है कि अवैध माइनिंग और ओवरलोडिंग पर अंकुश लगाने के लिए ऊना में बॉर्डर पर कई माइनिंग चेक पोस्ट को बनाया गया है, जो कि आने वाले दिनों में जल्द इसका शुभारंभ कर दिया जाएगा। इसके शुरू होने से ओवरलोडिंग और अवैध खनन के मामलों पर नकेल कसनी शुरू हो जाएगी। वहीं उन्होंने कहा कि हिमाचल ट्रांसपोर्ट बस सेवा को और अच्छा बनाया जाएगा। जो लोग इसको लेकर आरोप लगा रहे हैं, जब प्रदेश में उनकी सरकार थी तो उन्होंने इस निगम को कितना खोखला बनाया है, ये सबको पता है। वहीं उन्होंने हिमाचल में बनने वाले सीमेंट के दाम जायज होने पर सीमेंट कंपनियों से इसको लेकर बातचीत होने की बात कही है। उन्होंने कहा कि सीमेंट के दाम सरकार नहीं बल्कि सीमेंट कंपनियाँ खुद तय करती हैं।
ये केवल एक उनके द्वारा बोली गई बात है। आप तथ्यों पे आधारित बात करिए, उनके समय के भी सारे रिकॉर्ड निकालिए, हमारे समय के भी रिकॉर्ड निकालिए, तो आपको ये भी पता चलेगा फजूल खर्ची किसने की, गोरख धंधे किसने किए, किसने डिपार्टमेंट को, किसने इस एचआरटीसी विभाग को, ट्रांसपोर्ट विभाग को किस तरीके से दोनों हाथों से लूटा। इन सभी चीज़ों का अगर आप विश्लेषण करेंगे तो आपको मालूम होगा कि कितना अच्छा प्रोसेस और कितने अच्छे तरीके से हमने एचआरटीसी को चलाया है। ये हमारा दुर्भाग्य है कि ये लगभग एक वर्ष से कोरोना काल के कारण से हमारी एक्टिविटी में थोड़ा अ, कमी आई है, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा विश्वास है कि हम सही तरीके से इस विभाग को चला रहे हैं और आने वाले दिनों में भी इसके अच्छे रिजल्ट आएँगे।
सर, ऊना में खनन जोर शोर से चल रहा है, जेसीबी शहर में लगी होती है। आपने पिछले साल कार्रवाई की थी, क्या आगे भी करेंगे या अधिकारियों को?
अभी आपके ध्यान में रहे कि ऊना में ये जो आप विषय बोल रहे हैं, खनन को रोकने के लिए हमने पाँच चेक पोस्ट जो हैं वो तैयार करवाए हैं। मेरा ख्याल 10, 15, 20 दिनों में या एक महीने के अंदर उनकी इनॉग्रेशन होगी। हम उन चेक पोस्टों को इसीलिए लगाया है ताकि इलीगल माइनिंग को रोका जा सके। हिमाचल प्रदेश के अंदर जब भी इलीगल माइनिंग के ऊपर कोई काम किया गया है तो केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी के समय में किया गया है। इसलिए ये जो विषय जो आपने बोला है, इसीलिए वहाँ पर ये काम हम इसके ऊपर कार्रवाई कर रहे हैं।
सर स्टाफ सर, चेक पोस्ट पर स्टाफ कब तक आएगा? मगर स्टाफ
जैसे ही जैसे ही उसकी इनॉग्रेशन होगी, स्टाफ साथ में ही आएगा जी।
सर, प्रदेश में सीमेंट के रेट दिन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं।
सीमेंट का जो रेट है उसको सरकार तय नहीं करती, सीमेंट को सीमेंट के कारखानों के मालिक इस बात को तय करते हैं। लेकिन फिर भी सीमेंट यहाँ पे बनता है, उसका दाम ज़्यादा ना बढ़े उसकी हम चिंता जरूर करते हैं और हम समय समय के ऊपर उनको बुलाते भी हैं और बातचीत करके उनके रेट्स को भी हम कम करते हैं।
सर, आईएसबीसी बस स्टैंड में पेंटालून जो माल खुले है तो जहाँ जो ग्राहक आते हैं उनको चालीस रुपये देने पड़ते हैं, तो लोगों में काफ़ी रोष है इसका।
ये एक प्रोसेस का विषय है भाई, अगर वो कुछ लोग बोलेंगे, कोई प्रेजेंटेशन देंगे तो उसके ऊपर विचार करेंगे। ये तो जिसमें कहीं मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग लिखा जाता है उसी में जो क्लोजेज होती हैं वही इंप्लीमेंट की जाती है।